अगर आप लोग Next.js सीख रहे हो तो आप लोगों को JavaScript आनी चाहिए और आप लोगों को React भी आनी चाहिए। अब बहुत सारे लोगों के लिए शायद ये बात बैड न्यूज़ होगी, लेकिन यहाँ पर मैं आप लोगों को बैड न्यूज़ देने नहीं आया हूँ, मैं आप लोगों को गुड न्यूज़ देने के लिए आया हूँ। गुड न्यूज़ ये है कि हम लोग ये सारे टॉपिक्स कवर करेंगे इस Next.js course के अंदर, यानी कि जितनी भी JavaScript आप लोगों को Next.js course के अंदर स्टार्ट करने में लगने वाली है वो सारी की सारी JavaScript हम लोग डिस्कस करेंगे, और जितनी भी React लगने वाली है वो हम डिस्कस करेंगे। ये बात तो आप लोगों को मालूम है कि जो पेजेस फोल्डर होता है उसके अंदर हम React कंपोनेंट्स ही डालते हैं Next.js के अंदर, तो वो React कंपोनेंट्स को सीखने के लिए आप लोगों को React के बेसिक्स आना ज़रूरी है, जो कि मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर कवर कराने वाला हूँ। अब इस वीडियो में ऐसा भी नहीं है मैं आपको पूरा JavaScript शुरू से पढ़ाऊंगा, मैं सिर्फ वो टॉपिक्स आप लोगों को कवर करवा दूंगा जिसमें कि आप लोग फंसेंगे। शायद JavaScript के कुछ टॉपिक्स होते हैं जैसे कि Async Await होता है और Promises होती हैं और Destructuring होती है, var let const कब यूज़ करना है, तो ये सारे के सारे जो बेसिक्स हैं वो मैं आप लोगों को करा दूंगा। और React के अंदर भी मैं आप लोगों को कंपोनेंट लिखना सिखा दूंगा और उसके बाद हम लोग कंटिन्यू करेंगे इस Next.js course के अंदर। Let's get started with this video. Alright, so आ चुका हूँ मैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और इस वीडियो के अंदर जितना कम मैं बताऊँ उतना अच्छा है, और उसका रीज़न मैं आप लोगों को बताता हूँ। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बहुत ज़्यादा बताने वाला नहीं हूँ कि आ, किस तरह से React काम करता है, किस तरह से JavaScript काम करता है, क्योंकि वो सारे कॉन्सेप्ट्स मैंने ऑलरेडी बना दिए हैं। मैं एक काम करता हूँ, इसको यहाँ पर बुकमार्क करता हूँ और आप लोग भी कर लेना Next.js की Playlist को, ताकि आप लोगों के यहाँ पर बुकमार्क हो जाए Next.js की Playlist. मैं चाहता हूँ सब लोग ऐसा कर लें। अब यहाँ पर हम लोग बात करते हैं सबसे पहले React की। देखो React क्यों बनाया गया? React को बनाया गया इसलिए ताकि यूज़र इंटरफेसेस ईजीली बना सके डेवलपर्स, हम लोग इवेंट बाइंडिंग बहुत अच्छे से कर सकें। एक और रीज़न ये है कि जब आप React इस्तेमाल करते हो तो एक पर्टिकुलर वेरिएबल के आधार पर, जैसे मान लो मैं ये पेज बना रहा हूँ जो कि आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर है, मैं चाहता हूँ कि ये वाला टाइटल मैं चेंज कर सकूँ कभी भी, तो मैं अपने JavaScript कोड के अंदर लिख कर, फॉर एग्जाम्पल जब भी यूज़र स्क्रॉल करता है, मैं चाहता हूँ मान लो फॉर सम वियर्ड रीज़न कि ये चेंज हो जाए, तो मैं क्या करूँगा, बहुत ही सिंपल सा एक कोड लिख सकता हूँ जिसमें मैं कहूँगा कि यार अगर मैं स्क्रॉल करूँ तो इस पर्टिकुलर वेरिएबल को चेंज कर दो, और वो वेरिएबल एक स्टेट होगी। तो स्टेट का ये कॉन्सेप्ट होता है React के अंदर। अब React की अगर आप लोगों को बेसिक्स क्विकली चाहिए तो आप लोग क्या करें, मेरा React ट्यूटोरियल इन हिंदी जो है ये वाला वीडियो देख लें, इसके अंदर आप लोग को आराम से मिल जाएगा आ, किस तरह से React को यूज़ करना है, क्यों करना है, मैंने बहुत डिटेल में बता रखा है यार, ठीक है।
इस वीडियो में मैं।
तो आप इसको वॉच कर सकते हो, ठीक है। मैं लाइव कैप्शंस को बंद कर देता हूँ। मैंने बहुत डिटेल में React बता रखा है, इसमें एक प्रोजेक्ट भी बना रखा है, तो React यहाँ से आपको आ जाएगा। अब इसके बाद JavaScript के बेसिक्स की बात करते हैं। अब एक मैंने वीडियो बनाया था JavaScript concepts everyone should know, JavaScript concepts everyone should know, ठीक है, तो ये वाला वीडियो आप लोग देख सकते हो। और इस वीडियो के अंदर मैंने क्या किया है कि ये सारे टॉपिक्स अच्छे से एक्सप्लेन किए हुए हैं, spread operator, destructuring, async, promises. और मैं यहाँ पर एक बार और इन सारे के सारे टॉपिक्स को बताने जा रहा हूँ। देखो यार, सबसे पहले बात करते हैं Spread Operator की, ठीक है। Spread Operator किस तरह से काम करता है, और मैं ये जो Spread Operator है ना, मैं यहाँ पर नई टैब में यहाँ पर JavaScript लिखकर आप लोगों को दिखाता हूँ। तो देखो यार, जो हमारे ब्राउजर का कंसोल होता है उसमें हम JavaScript रन कर सकते हैं, तो मैं इसको as a JavaScript playground use कर सकता हूँ, ठीक है। मान लो कि मेरे पास एक वेरिएबल है, ठीक है, मैं यहाँ पर कह रहा हूँ a is equal to one two three four, ठीक है, ये आ गया मेरे पास, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं लिखूँगा b is equal to c और डॉट डॉट ए। अगर मैंने कुछ इस तरह से किया, sorry triple dot A, triple dot A, ठीक है, ट्रिपल डॉट ए, और c is not defined क्योंकि c कुछ है ही नहीं, तो मैं यहाँ पर एक नंबर डाल दूंगा। और अब मैं यहाँ पर आप लोगों को b दिखाऊं तो आप लोग देखो कि जो सिक्स था वो यहाँ पर आ गया और ये पूरा का पूरा इसने खोल दिया वन टू थ्री फोर। तो यही बात मैंने यहाँ पर आप लोगों को बता रखी है कि यार Spread Operator क्यों और कैसे इस्तेमाल करना है। आप लोग देखो मैंने यहाँ पर क्या किया हुआ है, a is equal to four ऐसे लिखा हुआ है, और ये जो dot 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 A R R मैंने लिखा हुआ है, बेसिकली क्या कर रहे हैं हम, एरे को खोल दे रहे हैं, ठीक है। तो ये Spread Operator होता है। और डीस्ट्रक्चरिंग की बात करते हैं जल्दी से, डीस्ट्रक्चरिंग क्या होता है, ठीक है। देखो मान लो मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है, मैं ज़रा इसको क्लियर करता हूँ। मान लो मेरे पास एक ऑब्जेक्ट है और उस ऑब्जेक्ट के अंदर जो है c की वैल्यू है थ्री और d की वैल्यू है लेट से सिक्सटी सेवन, ठीक है। तो मैं कुछ इस तरह से लिख सकता हूँ, मैं कहूँगा c comma d is equal to, let c comma d is equal to, let c comma d is equal to, और मैं a लिख दूंगा, ठीक है। और मैं कुछ ऐसे कर दूंगा, इसको कुछ इस तरह से कर दूंगा और मैं एंटर मारूंगा तो C के अंदर आ जाएगा थ्री और D के अंदर आ जाएगा सिक्सटी सेवन, ठीक है, D के अंदर सिक्सटी सेवन आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारी डीस्ट्रक्चरिंग, ठीक है, Spread Operator और डीस्ट्रक्चरिंग। अब हम लोग Async js के बारे में बात करते हैं। मैं यहाँ पर क्या कहना चाह रहा हूँ Async js में। Async js में मैंने ये बताया कि यार जो JavaScript होती है वो एसिंक्रोनस होती है, जो एसिंक्रोनस टास्क होते हैं JavaScript के, जैसे अगर यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग ये जब प्रिंट होगा Harry is a good boy, उसके बाद ये जो है, ये जो सेट टाइम आउट है, क्योंकि एक एसिंक्रोनस फंक्शन है, इसको, इसका जो मैं कहूँगा एग्जीक्यूशन वो डिले कर दिया जाएगा और उसके बाद ये वाली लाइन को इमीडिएटली प्रिंट किया जाएगा और ये जो सेट टाइम आउट है ये रिजॉल्व होके जो भी मैं यहाँ पर लिखूँगा वो सबसे लास्ट में प्रिंट होगा, ठीक है। अब यहाँ पर Promises and Callbacks की बात कर लेते हैं। Promises क्या होती हैं JavaScript के अंदर कि एक ऐसी चीज़ जो कि होगी, ठीक है, लेकिन वो अभी हो ही नहीं है, ठीक है, वो होने वाली है और जब वो हो जाएगी तो वो रिजॉल्व हो जाएगी, और अगर वो फेल हो जाती है तो भी आप लोग को बता दिया जाएगा। तो यहाँ पर एक प्रॉमिस, मैंने एक प्रॉमिस का एग्जांपल आप लोगों को दिखाया है कि किस तरह से एक प्रॉमिस रिजॉल्व होकर कुछ ना कुछ करती है। Promises जब रिजॉल्व होंगी तो हो सकता है कॉल बैक रन हो, या फिर आप लोग उसको अवेट कर सकते हैं, जहाँ से कॉन्सेप्ट आता है Async Await का, ठीक है। Async Await में क्या होता है कि एक एसिंक्रोनस फंक्शन बनाया जा सकता है और उसके अंदर वो सारे के सारे मेथड्स जो कि प्रॉमिस रिटर्न कर रहे हैं, हम उन प्रॉमिस के रिजॉल्व होने तक का इंतज़ार कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं इसकी बात करूं F S dot read file, तो ये एक एसिंक्रोनस फंक्शन है और ये अगर मैं अवेट लिख दूंगा यहाँ पर, शायद मैंने लिखा भी होगा, तो अगर मैं यहाँ पर await A one await A two इस तरह से लिख दूंगा, await A two await A three, तो ये ए वन जो प्रॉमिस रिटर्न की जा रही है, जो कि ए वन के अंदर स्टोर्ड है, उसके रिजॉल्व होने का ये इंतज़ार करेगा और उसके रिजॉल्व होने का क्योंकि ये इंतज़ार करेगा इसलिए ये वाला जो फंक्शन है वो थोड़ा स्लो हो जाएगा। तो जैसे ही ए वन रिजॉल्व होगा, सी वन के अंदर वैल्यू आ जाएगी और वो प्रिंट हो जाएगी, फिर ए टू रिजॉल्व हो जाएगा तो सी टू के अंदर वैल्यू आ जाएगी, एंड सिमिलरली ए थ्री जब रिजॉल्व हो जाएगा तो सी थ्री के अंदर वैल्यू प्रिंट हो जाएगी, ठीक है। Similarly map filter and reduce के कॉन्सेप्ट्स हैं। तो यार ये जो five JavaScript concept you should know है, you should learn है, ये आप लोग को ज़रूर देखना है। अगर आप लोग क्विकली JavaScript का एक रिकैप लेना चाहते हैं और सिर्फ उन कॉन्सेप्ट्स का जो कि शायद आप लोगों को परेशान करे, मैं कहूँगा, ठीक है, तो उन कॉन्सेप्ट्स का आप लोग बहुत ही अच्छी तरह से एक टेस्ट ले सकते हैं कहूँगा, ठीक है। और इस video के अंदर मैं दोबारा ये सारे कॉन्सेप्ट नहीं बताना चाहता था क्योंकि मुझे याद आया कि मैंने हाँ यार ये video बना रखा है, तो क्योंकि मैंने ऑलरेडी ये video बना रखा है तो क्यों ना हम लोग आगे बढ़ें टाइम को बचाते हुए, और जिसको भी देखना होगा ये वाला video five JavaScript concepts you should learn and also React refresher, तो वो भी आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पर ये ट्यूटोरियल नंबर फोर है, मैं एक नया फोल्डर बनाता हूँ और यहाँ पर मैं लिखता हूँ ट्यूटोरियल कैपिटल टी फोर और मैं यहाँ पर लिखूँगा J S and React refresher, ठीक है। और इसके अंदर मैं सिंपली क्या करूँगा, और इस ट्यूटोरियल को कैपिटल बना लेता हूँ। अपडेट क्यों नहीं हुआ? हाँ हो गया रिफ्रेश करने का। पता नहीं क्यों विंडोज़ में कभी कभी आप कुछ भी अपडेट करो तो अपडेट नहीं होता इमीडिएटली, फिर आप रिफ्रेश करो तो अपडेट हो जाता है। किसी को पता हो तो नीचे बताओ यार मुझे, ठीक है। तो यार मैंने यहाँ पर एक रिसोर्सेज डॉट डॉक्स नाम से एक डॉक्यूमेंट बना दिया है और मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि इसको मैं हेडिंग वन करूँगा, सेंटर करूँगा और एंटर मारने के बाद यहाँ पर जो पहला video है वो मेरा होने वाला है ये वाला, ठीक है, ये वाला video होने वाला है। Copy link address, copy link address और यहाँ पर मैं पेस्ट कर दूँगा, ठीक है। और ये मेरा पहला लिंक हो गया और मैं इसमें ज़रा डैश करके लिख देता हूँ React रिफ्रेशर और यहाँ पर JavaScript रिफ्रेशर, और JavaScript रिफ्रेशर नहीं कहूँगा, JavaScript के वो कॉन्सेप्ट्स कहूँगा जो कि आप लोग को आने चाहिए। तो ये वाला लिंक है वो, ठीक है, मैं ये कॉपी करूँगा और यहाँ पर पेस्ट करूँगा, ठीक है।
Writing's not that easy, but.
और यहाँ पर मैं लिख दूँगा JavaScript रिफ्रेशर, ठीक है, और इसको सेव कर दूंगा डॉक को। तो ये दो वीडियोस हैं जो कि आप लोग देख सकते हो और उसके बाद हम लोग कंटिन्यू करेंगे। मैं बार-बार जो है ऐसा नहीं करना चाहता कि आ, इसी चीज़ को बार-बार बताता रहूँ। मैं चाहता हूँ कि हम लोग जल्दी से जल्दी स्टार्ट करें, आगे बढ़ें। तो जो हमारा नेक्स्ट का फोर्थ वीडियो है वो यहाँ पर हम लोग ख़त्म करते हैं और आप लोग वो दोनों वीडियोज़ देख कर आना अगर आप लोग को थोड़ी सी भी प्रॉब्लम हो तो। और अगर आप लोगों को प्रॉब्लम नहीं है, आपने React इनफ कर रखा है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जहाँ जहाँ हम लोग JavaScript के इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट इनकाउंटर करेंगे वहाँ वहाँ हम लोग दोबारा से उन सारे कॉन्सेप्ट्स को रिफ्रेश करेंगे और आगे बढ़ेंगे। सो, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.